हेलो बच्चों, आज हम कक्षा 10 की त्रिकोणमिति बताने जा रहे हैं, trigonometry. ठीक है, क्लास नाइन्थ में आप लोगों ने त्रिकोणमिति के बारे में पढ़ा है, तो थोड़ा बहुत कक्षा नौ का याद होगा आपको। त्रिकोणमिति का मतलब होता है, नाम से लग रहा है, इसमें जहाँ इसका नाम देखो, एक है वर्ग ट्राई, ट्राई माने तीन, गॉन जिसमें तीन साइड से बना हो, और मेट्रॉन मतलब मेजरमेंट, नाप, यानी तीन साइड की बनी हुई आकृति, तीन साइड की आकृति होती है, इसके बारे में हमको बात करनी है। लेकिन चूंकि त्रिभुज तो कई प्रकार के होते हैं, समकोण त्रिभुज होता है और समद्विबाहु त्रिभुज होता है, समबाहु त्रिभुज होता है, विषमबाहु, बहुत सारे आपने पढ़े हैं, लेकिन आपके सिलेबस में जो है वो समकोण त्रिभुज के बारे में केवल बात किया गया। ठीक है, तो हम जरा, ये चैप्टर आठ है, आठवां चैप्टर है। देखिए, किसी भी समकोण त्रिभुज में, बहुत ध्यान से समझिएगा, ये पढ़ चुके हैं आप, किसी भी समकोण त्रिभुज में, जैसे ये त्रिभुज एबीसी है, ठीक है, एबीसी है, तो एक कोण तो 90 डिग्री होता है, ठीक है, 90 डिग्री के सामने की जो भी भुजा होती है उसको हमेशा कर्ण कहते हैं। हम इंग्लिश में लिखेंगे के, लेकिन आप के को क्या समझेंगे, कर्ण। ठीक है, अब आधार, कर्ण और लंब, तीन भुजाएं आप जानते हैं। तो अब आधार और लंब के बारे में हम क्या बात करें, तो आधार और लंब का पक्का फिक्स नाम नहीं होता है। एक मिनट, देखिए, अगर हम इस कोण के बारे में बात करें, इसको थीटा मान लें, तो इसके सामने भुजा कौन सी आई है, ये वाली, वो लंब कहलाती है। हमेशा जिस कोण के बारे में हम बात करते हैं उसके सामने की भुजा लंब कहलाती है, और तीसरी भुजा आधार होगी ए। ए हम ए का मतलब आधार, एल का मतलब लंब, के का मतलब कर्ण। तो एक आपकी पाइथागोरस की प्रमेय है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। हम लिखेंगे के, एल और ए, आप हिंदी में समझेंगे कर्ण, लंब और आधार। ठीक है, तो अब ये तीन भुजाएं हो गई। अब दो दो भुजाओं का अनुपात कर लें, कर्ण बटे लंब लिखें, लंब बटे आधार लिखें, आधार बटे कर्ण लिखें, लंब बटे कर्ण लिखें, तो इनके अलग अलग नाम हो गए। तो तीन प्रकार के त्रिकोणमिति फलन मेन होते हैं। ठीक है, सबसे पहला होता है sine theta. Sine theta, sine theta का मतलब साइन और थीटा का गुणा नहीं है, ये थीटा का साइन है, यानी कि ऐसे हो गया थीटा का साइन एस I N E और लिखते हैं साइन, जहां साइन थीटा ऐसे लिखते हैं। तो साइन मतलब थीटा का साइन, ठीक है। तो साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण।
क्या होता है? लंब बटे कर्ण। एल मतलब लंब, के मतलब कर्ण। दूसरा होता है कॉस थीटा, कॉस थीटा लंब बटे कर्ण ये था, ये आधार बटे कर्ण होता है, आधार बटे कर्ण, ये कॉस थीटा होता है, ठीक है। और तीसरा होता है टेन थीटा, टेन थीटा ये कॉस का जो फुल फॉर्म होता है इसको कोसाइन कहते हैं। साइन को जो है वो लिखा जाता है एस आई एन ई और कॉस को लिखा जाता है C O S I N E, cosine इसका पूरा नाम है, ठीक है। टेन थीटा होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, ठीक। तो इसको शॉर्ट में लिखते हैं लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का। लंब बटे कर्ण साइन, आधार बटे कर्ण कॉस, लंब बटे आधार टेन। तो इसको लाल बटे कक्का शॉर्ट में याद करते हैं, इन्हें आप याद कर लीजिएगा, लाल बटे कक्का, इन्हें लाला छोटा बच्चा है लाल और उनके कक्का। अब अगर इसको पलट दिया जाए, चौथा है, अच्छा टेन जो होता है शॉर्ट में, इसको पूरा नाम इसका होता है टेंजेंट, इसका पूरा नाम भी याद रखिएगा, ठीक है। अब अगर हम इसको पलटना शुरू करें, टेन का उल्टा हम करेंगे कॉट थीटा, तो क्या हो जाएगा? आधार बटे लंब। अब ये याद रखिएगा कि कौन किसका उल्टा होता है। टेन का उल्टा कौन होता है? कॉट थीटा होता है, आधार बटे लंब। अब जरा देखिए, टेन का उल्टा कॉट, तो कॉट का उल्टा टेन। भाई मान लिया आपके सामने कोई उल्टा खड़ा हो जाए ऐसे, अब आप ऐसे सर आपका ऊपर है, उसका सर नीचे की तरफ ऐसे हो जाए, ऐसे सर नीचे करके खड़ा हो जाए, तो आप कहेंगे ये उल्टा, ये कहेंगे ये उल्टा। तो अगर टेन का उल्टा कॉट, तो कॉट का उल्टा कौन है? टेन। तो टेन को लिख सकते हैं एक बटे कॉट थीटा, और कॉट को लिख सकते हैं एक बटे वन अपान टेन थीटा। यानी कॉट ये लिखेंगे नहीं, अपने मन में याद करेंगे कि कौन किसका उल्टा है, कौन वैल्यू किसकी उल्टी वैल्यू है, ठीक है। तो ये आपका, और टेन जो कॉट लिखा है इसको कोटेंजेंट कहते हैं, कोटेंजेंट कहा जाता है, ठीक है। पांचवा होता है sec theta, S E C, sec theta, कर्ण बटे आधार, किसका उल्टा होता है? कॉस का उल्टा होता है। तो यानी कॉस का उल्टा कौन? सेक थीटा, और सेक का उल्टा कौन? Cos theta. और सेक जो होता है उसको लिखते हैं सीकेंट, ये सीकेंट नाम होता है। एक क्वेश्चन इसमें फंसा हुआ है, उसमें नाम पूछा गया है पूरा, इसलिए मैं इसको बता रहा हूं। और तीसरा है, अगला है साइन का उल्टा कॉसेक थीटा, कर्ण बटे लंब, तो किसका उल्टा? साइन का उल्टा। तो साइन किसका उल्टा? कॉसेक का उल्टा, कॉसेक थीटा, ठीक है। तो कॉसेक जो होता है को लिखते हैं कोसिकेंट, ये नाम इसके होते हैं, ठीक है। तो इन्हें पहले आप नोट कर लें और बहुत ध्यान से समझ लें कौन किसका से बड़ा होता है, कौन किससे छोटा होता है, <coughs> ठीक है। अब जरा अपनी एक्सरसाइज पे आ जाइए, और एक्सरसाइज में दो चीजें याद रखनी है। किसी भी समकोण त्रिभुज में, किसी भी समकोण त्रिभुज में अगर त्रिभुज कहा जाए तो बनाइएगा, पहली बात। कोई चीज दिया त्रिभुज बनाइए अगर कहा गया, अदरवाइज बिना त्रिभुज बनाए काम चले चलाएंगे आप। किसी त्रिभुज में जिस कोण के बारे में बात करेंगे उस कोण के सामने की भुजा क्या कहलाएगी? लंब। 90 डिग्री के सामने कर्ण और तीसरी भुजा आधार, ठीक है। अब आते हैं, एक्सरसाइज आपकी है 8.1, एक्सरसाइज है प्रश्नावली 8.1। इस एक्सरसाइज के बारे में बात करेंगे, कुछ क्वेश्चन हम बताएंगे, कुछ आप अपने आप करेंगे। इसमें 11 क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन कहते हैं त्रिभुज एबीसी में, अब त्रिभुज दे दिया उन्होंने, मतलब बता दिया, तो आप कोशिश करिए उसका त्रिभुज बनाइए। त्रिभुज एबीसी में तो हमने त्रिभुज एबीसी बना दिया, तो कह रहे हैं त्रिभुज एबीसी में कोण बी 90 डिग्री है, तो इसका नाम क्या दे दिया? बी। अन्य दो के नाम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, हम इसको ए लिख सकते हैं, इसको सी कर सकते हैं, इसको ए या इसको सी कर सकते हैं, ठीक है। अब 90 डिग्री के सामने को कर्ण कहते हैं। इन्होंने कहा ए बी 24 है, ए बी ये भुजा है, ये कितनी हो गई 24, और बी सी 7 है, बी सी 7 है। सबसे पहला काम यह है कि आप तीसरी भुजा निकालिए, ठीक है। तो इसमें कर्ण कौन सी भुजा है? कर्ण ए सी है। तो आप कहेंगे भाई हम जानते हैं जो पाइथागोरस की प्रमेय है वो क्या कहती है, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का वर्ग जो है एसी का वर्ग is equal to A B square plus B C square, ये होता है। देखिए हमने नाम ये दिया है, ये सी, सी इधर हो जाएगा तो ये बी सी आ जाएगा, उसे कोई फर्क पड़ता नहीं है। तो ए सी मुझे नहीं मालूम, ए बी की लंबाई कितनी है 24, 24 का स्क्वायर प्लस 7 का स्क्वायर, 24 का वर्ग क्या होता है 576 प्लस 7 का स्क्वायर उनचास, नौ छः पंद्रह, सात चार सात चार ग्यारह एक बारह, छः सौ पच्चीस। तो ए सी की लंबाई आएगी अंडर रूट छः सौ पच्चीस यानी कि 25। तो ये भुजा क्या आ गई 25।
अब जब तीनों भुजाएं आपको मालूम हो गई हैं तो आपसे जो भी ये पूछेंगे वो निकाल लेंगे, लेकिन एक शर्त है उसके साथ। फिर वही बात बार बार हम बताएंगे कि जिस कोण के बारे में, देखो 90 डिग्री के सामने तो कर्ण है, वो पक्का उसकी उसकी जगह पक्की है, लेकिन जिस कोण के बारे में हमसे बात करेंगे उसके सामने की भुजा को हम लंब मानेंगे। जैसे हम इसके बारे में बात करते हैं, इसका पहला पार्ट आपसे कह रहा है कि साइन ए निकालो। पहला पार्ट आपसे कह रहा है कि साइन ए निकालो, तो लंब बटे कर्ण होता है। ए कौन सा कोण है? ये ए है, इसके सामने लंब कौन है? बीसी। कर्ण कौन है? एसी। आप चाहो तो लंब बटे कर्ण लिखो, चाहे ये अपने मन में याद रखो। बीसी की लंबाई कितनी है? सात, और एसी की लंबाई कितनी है? पच्चीस। ये साइन ए निकाला है। फिर कह रहे हैं कॉस ए निकालो। कॉस ए क्या होता है? आधार बटे कर्ण। एक हिसाब से आधार कौन सी भुजा है? ए बी, ए बी। कर्ण कौन सी है? ए सी। तो चौबीस बटे पच्चीस। समझ आई बात? सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है? ये कह रहा है साइन सी निकालो। देखो जब साइन सी निकालेंगे लंब बटे कर्ण ही होगा, लेकिन सी ये वाला कोण है, इसके सामने लंब कौन होगा? ए बी। कर्ण तो वही नब्बे डिग्री के सामने रहेगा ए सी, तो क्या आएगा? चौबीस बटे पच्चीस। फिर कह रहे हैं कॉस सी निकालो, आधार बटे कर्ण, तो सी के आधार कौन हो जाएगा? बीसी, बीसी बटे एसी यानी सात बटे पच्चीस। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन में एक डायग्राम दिया हुआ है, तो चूंकि डायग्राम दिया है तो हमें वही लेना पड़ेगा जो किताब में बना हुआ है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, समझ के करिएगा, ठीक है। हम देखते हैं कि भाई आप लोग इसको पढ़ोगे नहीं, अपने आप सवाल लगाओगे नहीं तो समझ में कुछ नहीं आएगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक त्रिभुज है, हमने त्रिभुज बना दिया और त्रिभुज का नाम दिया इन्होंने क्यू पी आर। अब ये हमको क्लियर हो गया कि ये नब्बे डिग्री है, इसके सामने की भुजा कर्ण है, ये तेरह लिखी हुई है और ये बारह है। तो सबसे पहले तो आप ये भुजा निकालिए, तो ये कर्ण हो गई ना। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है? P R square is equal to P Q square plus Q R square. P R की वैल्यू कितनी है? थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर, पी क्यू की वैल्यू कितनी है? बारह, बारह का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर, थर्टीन के स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, बारह का one forty four plus Q R मुझे नहीं मालूम, तो इसको इधर ले आओ तो आएगा one sixty nine minus one forty four is equal to Q R square. इसको करें कितना आएगा, ये पच्चीस आएगा, is equal to Q R square. तो क्यू आर का मान कितना निकलेगा, पांच, उसका वर्गमूल। ये भुजा आपको मालूम हो गई पांच। अब आपसे कह रहा है कि आप tan P minus cot R ये निकालो। P मतलब कोण ये P है, R का मतलब ये कोण R है। अभी हमने बताया लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का बताया गया। क्या होगा, लंब बटे लंब बटे आधार। तो P के हिसाब से लंब कौन है, PQ, आधार कौन है, सॉरी P के हिसाब से ये लंब है QR, क्योंकि P वाला कोण है QR, आधार कौन है PQ। Cot R के हिसाब से लंब कौन है, क्योंकि आधार बटे लंब हो जाएगा, आधार कौन हो जाएगा QR, और लंब कौन हो जाएगा PQ। तो QR की वैल्यू कितनी है, QR है पांच, PQ का मान है बारह, माइनस यहां QR की वैल्यू है पांच, PQ बारह, वैल्यू कितनी आ गई जीरो। तो इसके हमने कंसेप्ट बता दिए हैं, एक दो क्वेश्चन बता दिए हैं, अगले वीडियो में अगला क्वेश्चन बताएंगे, कुछ क्वेश्चन बताएंगे, इसके कुछ उदाहरण लगा लीजिएगा। Okay, in next video next, okay.